रोटी परोसते समय भूलकर भी यह गलती ना करें। एक, जब रोटी को परोसे तो थाली में कभी भी एक साथ तीन रोटियां नहीं परोसने चाहिए, ऐसा करने से घर की सुख शांति भंग हो जाती है। दो, रोटी को हमेशा किसी थाली या प्लेट में रखकर ही परोसना चाहिए। थ्री, अगर किसी व्यक्ति की थाली में रोटी खत्म हो जाती है तो ऐसे में रसोई में से एक रोटी हाथ में लेकर भोजन कर रहे व्यक्ति को नहीं देना चाहिए। चार, यदि मेहमान आपके घर आ जाए तो उन्हें कभी भी बासी रोटी नहीं खिलाना चाहिए, ऐसा करने से भगवान नाराज हो जाते हैं। पाँच, परिवार पर सकारात्मक ऊर्जा के लिए आप कभी भी विषम संख्या में रोटी ना परोसें। छह, हिसाब से हमेशा ताज़ा आटा लगाकर ही रोटी बनाएं, इससे मां अन्नपूर्णा प्रसन्न रहती है और उनकी कृपा से अन्य व धन की कमी नहीं होती है। एक, रोटी और चीनी को मिलाकर छोटे छोटे टुकड़े कर कर चींटियों को खाना खिलाने के लिए उनके बिल के आसपास डाल दे। इस उपाय से आपकी आर्थिक परेशानियां धीरे धीरे दूर होने लगती हैं। दो, रोज सुबह गाय को रोटी खिलाने से घर में यश और वैभव की प्राप्ति होती है और घर में सुख समृद्धि बनी रहती है। आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको अगली वीडियो कौन सी चाहिए। धन्यवाद। Thanks for watching.